हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने कुछ म्यूचुअल फंड्स की बात करूंगा, तो वहां पर वन बाय वन करके बात करेंगे। तो आपके जो दो डाउट रहते हैं स्पेशली तौर पे, आपके जो कुछ डाउट रहते हैं स्पेशल तौर पे अगर मैं बात करूं तो देखिए SIP के लिए कौन-कौन से म्यूचुअल फंड्स बेस्ट रहते हैं, किस तरीके से, किस तरीके से सेक्टर को रोटेशन करें, किस तरीके से यहाँ जब आप सेक्टर की बात करते हो तो वो बात स्टॉक्स के अंदर होती है, किस तरीके से जो कैटेगरीज हैं उसको डिफ्रेंशिएट या उसको एलोकेट करें अपने पैसे को। एग्जांपल के तौर पे एस बी स्मॉल कैप चुने कि लार्ज कैप चुने कि लार्ज और मिड कैप का कॉम्बो चुने कि हाइब्रिड चुने कि मल्टी एसेट एलोकेशन फंड चुने, क्या क्या किस तरीके से कैटेगरी को मैनेज करें। तो ये सारी चीज़ों के जवाब आपको दिखते हुए, सॉल्व होते हुए इस म्यूचुअल, इस mutual fund के सिनेरियो में देखने को मिलेंगे। बस बात कर लेते हैं इस mutual fund की एनएवी की बात करेंगे, इकसठ रुपए का एनएवी चल रहा है। रिटर्न की बात करेंगे 16.39% के सीएजीआर के हिसाब से इस mutual fund ने अपने इन्वेस्टर्स को रिटर्न डिलीवर करके दिया है और ये कारनामा इसने पिछले 10 सालों में करके दिखाया है। 5 आउट ऑफ 5 वैल्यू रिसर्च ने इसको रेट करा है। संजीव शर्मा, वासव सहगल, अंकित पांडे साहब आपके फंड को मैनेज करके चल रहे हैं। वहीं 3 महीने की बात करें, 6 महीने में देखो अभी भी निगेटिव में ही है ये। 1 साल, 3 साल, 5 साल में बात करेंगे बढ़िया रिटर्न है, पर 10 साल में देखो आ, करीब करीब 400% के ऊपर का 10 साल में रिटर्न, मतलब 10 साल में पैसा 4 गुना। भाई ठीक है यार, और क्या कहाँ यार फिक्स डिपॉजिट वगैरह में देखो 7-8 साल में पैसा डबल होता था। ठीक, रिस्क आपका वेरी हाई रहता है, आपको पता होना चाहिए। quant focused fund की मैं बात कर रहा था, यहाँ से 258 करोड़ का इसका असेट साइज है, 0.57% का एक्सपेंस रेशियो। यहाँ से भी देखना, ये जो इसका असेट साइज दिख रहा है ना गुरु, साल दो साल बाद ना ये भी पहुंच जाएंगे मेरे ख्याल से मिनिमम 1000 करोड़ के ऊपर तो पहुंच ही जाएंगे, क्योंकि जिस तरीके से ये क्वांट असेट मैनेजमेंट कंपनी अपने इन्वेस्टर्स को रिटर्न डिलीवर करके दे रहा है और इन्वेस्टर्स वो नहीं देखता कि एक्सपेंस रेशियो वगैरह क्या है, वो केवल ये देखता है उसे रिटर्न मिल रहा कि नहीं मिल रहा। तो ये सब चीज़ें, हालांकि कोई मेरी एडवाइस नहीं, पर फिर भी मैं ये एक प्रेडिक्शन मार रहा हूँ यहाँ से कि देखो कि भाई ये पहुंच जाना चाहिए, क्योंकि ये रिटर्न अच्छे दे रहे हैं, काम अच्छा कर रहे हैं क्वांट असेट मैनेजमेंट कंपनी वाले। 0.57% का एक्सपेंस रेशियो चल रहा है, 3.40% का कैश होल्ड करके चलते हैं। निफ्टी 500 टोटल रिटर्न इंडेक्स को इन्होंने सेलेक्ट करके रखा हुआ है। और ऐसा मैं इस वजह से भी बोल रहा हूँ, देखो एग्जिट और लोड पे कोई चार्जेस नहीं है, मतलब इन्होंने जो इन्वेस्टर है ना उसके लिए फ्री छोड़ रखा है गुरु, आज पैसा लगाओ कल निकाल लो। ठीक, ये तभी फंड मैनेजर ऐसा काम करेगा जब उसको पता होगा कि उसने जो काम किया है ना वो 100% सॉलिड किया है, और जब उसे ये पता होगा ना फंड मैनेजर को 100% गुरु सॉलिड काम किया है, इन्वेस्टर रुकेगा कैसे नहीं। जब उसको मैं रिटर्न प्रोवाइड करूंगा इन्वेस्टर पक्का रुकेगा। हमारा एक्सपेंस रेशियो सही है, इन्वेस्टर पक्का रुकेगा। हमने एनएवी सही करके रखा हुआ है, हमारा इन्वेस्टर्स पक्का रुकेगा। तो जब ये चीजें रहती है ना तो कहीं ना कहीं इन्वेस्टर को ट्रस्ट भी बिल्डअप होता है। हालांकि इस कंपनी का जो है ना, ये क्वांट असेट मैनेजमेंट कंपनी अपने इन्वेस्टर्स के अंदर एक भरोसा जता रहा है, तो इसको भरोसा जताने में टाइम लगता है यार। एसबीआई को भी भरोसा दिखाने के लिए ना भाई बरसों लग गए, एसबीआई को अपना भरोसा दिखाने के लिए बरसों लग गए। पर इस mutual fund को भी देखना, जैसे ही 8-10 साल का टाइम और अपने इन्वेस्टर्स को देगा तो इन्वेस्टर्स का ट्रस्ट भी बनेगा और आगे चलता है वो भी देखने को मिलेगा। Financial, construction, energy, consumer staples और मटेरियल जैसे कुछ दिग्गज सेक्टर्स में आपका पैसा रहेगा। Reliance Industries, State Bank of India, Larsen and Toubro, H D F C Bank, ITC Limited जैसी कुछ दिग्गज कंपनियों के अंदर आपका पैसा जाता है। क्यों बोला मैंने कि भरोसा चल रहा है, लोगों को धीरे धीरे डेवलप कर रहा है, क्योंकि देखो केवल बाईस हजार दो सौ इक्यासी करोड़ का असेट अंडर मैनेजमेंट है, केवल अभी पचपन स्कीम को ये मैनेज कर, करके चल रहे हैं। quant mutual fund की मैं बात कर रहा था, इसके एसेट मैनेजमेंट कंपनी की मैं बात कर रहा था। मेरे मित्रों देखो पचपन स्कीम को मैनेज कर रहे हैं, अगर मैं पर्सनली बताऊं तो क्वांट को केवल एक काम करना चाहिए, जो पचपन स्कीम है ना इन्हीं में अच्छा रिटर्न प्रोवाइड करो, ताकि जो ए यू एम है ये बढ़ता हुआ देखने को डेफिनेटली मिलेगा। अगर इन्वेस्टर्स को इन पचपन स्कीम के अंदर एक बढ़िया रिटर्न मिल, मिलते हुए देखने को मिलेगा। चलिए नेक्स्ट mutual Fund पर चलते हैं। मेरे मित्रों जो मैंने नेक्स्ट mutual Fund लिया है इसका एनएवी केवल अभी बाईस रुपए का है। मैक्सिमम रिटर्न की बात करेंगे तो तेईस परसेंट के हिसाब से इस mutual Fund ने रिटर्न डिलीवर, डिलीवर किया है। पर होल्ड ऑन केवल अभी इस mutual Fund को ना चार साल अभी कंप्लीट करेगा जुलाई में ये, तो अभी इसको तीन चार साल ही हुए हैं। वैल्यू रिसर्च ने इसको five out of five rate किया है। राज मेहता, राजीव ठक्कर, राना को, रौनक, ओंकार साहब एंड रुकुन तारा चंदानी साहब आपके फंड मैनेजर रहेंगे। तो ये देखो चार पांच लोग मिलके इस फंड को मैनेज कर रहे हैं, पर रिटर्न इन्होंने अच्छा इन्वेस्टर्स की झोली में डाल दिया, तो इस वजह से इनको रेटिंग भी अच्छी मिल गई है। Parag Parikh tax saver fund direct plan growth की मैं आपके सामने बात कर रहा था, एक हज़ार पाँच सौ छब्बीस करोड़ का ये एसेट साइज है, पॉइंट एट जीरो परसेंट का के एक्सपेंस रेशियो। देखिए मैंने अभी टैक्स सेवर फंड की बात करी तो टैक्स सेवर फंड में केवल उन्हीं लोगों को इन्वेस्ट करना चाहिए, हर किसी के लिए टैक्स सेवर फंड नहीं होता है। मेरे मित्रों अगर आप आज की डेट पे स्टूडेंट हो तो डेफिनेटली टैक्स सेवर मत चुनना। अगर आप देखिए टैक्स सेवर फंड आपको तभी लेना चाहिए अगर आपका आईटीआर फाइल करते हो, आईटीआर फाइल करते हो तभी आप टैक्स सेवर फंड में इन्वेस्ट करो, अदरवाइज मत करो, कोई दिक्कत नहीं है। पर आज फिर मैंने रखा क्यों है, ये वीडियो उनके लिए है जो सैलरीड एम्प्लॉय हैं या जो आईटीआर फाइल करते हैं, क्योंकि उनको एटीसी के अंदर डिडक्शन मिलता है, तो इस वजह से ईएलएसएस इंपॉर्टेंट हो जाता है उनके लिए। पॉइंट एट जीरो परसेंट का एक्सपेंस रेशियो है, पॉइंट जीरो टू परसेंट का कैश होल्ड करके चल रहे हैं। Nifty five hundred total return index को इन्होंने सेलेक्ट करा है। विड्रॉल, विड्रॉवल पे कोई चार्जेस नहीं लिए जाएंगे, तो फंड मैनेजर का डेफिनेटली ट्रस्ट देखते ही बनता है। Financial technology, automobile, consumer staples, energy जैसे कुछ दिग्गज सेक्टर्स इन्होंने टारगेट किए हैं। इसके साथ साथ housing development finance corporation, Bajaj holdings, ICICI bank, Axis bank और कुछ अदर्स में आपका पैसा जाएगा। और अभी मैं फास्ट ट्रैक मोड पे बात कर रहा हूँ तो कुछ बहुत सारी चीज़ें मैंने फास्ट ट्रैक में आपको बता दी हैं। और अगर आपको और इंडेक्स Analysis जानना है कि सपोज that अभी मैंने जो चार पांच कंपनियां ऊपर बताई आपको कि इन इन, इन शेयर्स में आपका पैसा रहेगा, तो अगर आपको पूरी तीस चालीस जो भी कंपनी में इन्वेस्टमेंट पैसा जाता है तो आप इसके लिए मेरी मल्टीबैगर Mutual Funds के नाम से प्लेलिस्ट पड़ी हुई है, आप वहाँ, वहाँ पर विजिट करो। मैंने इन डेप्थ Analysis हर चीज़ के बारे में बताया हुआ है। पी पी एफ ए एस यानी कि पराग पारिख, पराग पारिख mutual Fund के बारे में अगर मैं बात करूं, एसेट मैनेजमेंट कंपनी के बारे में बात करूं तो देखो अड़तीस हजार करोड़ का असेट अंडर मैनेजमेंट है। सात स्कीम को केवल ये मैनेज करते हैं, एक छोटा सा फंड हाउस है, एक छोटी सी स्कीम के साथ इन्वेस्टर्स को ज्यादा से ज्यादा रिटर्न डिलीवर करने की कोशिश कर रहे हैं। इनफैक्ट पराग पारिख का फ्लेक्सी कैप मतलब पराग पारिख फ्लेक्सी कैप, तो ये चीजें चल रही हैं। चलिए नेक्स्ट mutual Fund पर चलते हैं।
इसी श्रेणी में जब मैंने नेक्स्ट mutual Fund रखा हुआ उसका एनएवी एक सौ पचहत्तर रुपए का चल रहा है। मैक्सिमम रिटर्न की बात करेंगे 19.24 परसेंट के सीएजीआर के हिसाब से इस mutual Fund ने अपने इन्वेस्टर्स को रिटर्न बना के दिया है। पिछले 10 सालों से ये mutual Fund काम कर रहा है और मिड कैप कैटेगरी में इसको बढ़िया रेटिंग मिली हुई है, पर वैल्यू रिसर्च ने इसको three out of five rate किया हुआ है। ये भी ठीक है, डिसेंट है, क्योंकि रिटर्न क्योंकि रिटर्न भी डिसेंट देखने को मिल रहा है। सोनी अंदानी साहब आपके फंड मैनेजर रहेंगे, ये मैडम आपके पैसों को मैनेज करेंगे। रिस्क आपका वेरी हाई रहता है, ये आपको पता होना चाहिए। SBI Magnum mid cap direct plan growth की मैं आपके सामने चर्चा कर रहा था। 9,370 करोड़ का असेट साइज है, पॉइंट नाइन एट परसेंट का एक्सपेंस रेशियो है। मिड कैप कैटेगरी में देखो और भी अच्छा रिटर्न आप देखना चाहते हो तो एक बार मोतीलाल ओसवाल मिड कैप को भी देख लो, एक बार आप इसके साथ साथ निप्पॉन इंडिया के मिड कैप को भी देख सकते हो, इसके साथ साथ और भी मिड कैप को देख सकते हो। इसके लिए केवल मेरी प्लेलिस्ट विजिट करो, हर चीज़ के बारे में आपको पता चल जाएगा। पॉइंट नाइन एट परसेंट का आपसे एक्सपेंस रेशियो चार्ज किया जाएगा। Three point four seven percent का कैश होल्ड करके ही चल रहा है। निफ्टी मिड कैप एक सौ पचास टोटल रिटर्न इंडेक्स को इन्होंने सेलेक्ट किया है। एक साल के अंदर निकलने की चेष्टा करोगे तो एक परसेंट का आपसे एग्जिट लोड लिया जाएगा। किन किन शेयर्स में आपका पैसा पड़ा हुआ है अगर मैं उसकी बात करूं तो CRISIL, Schaeffler, CRISIL limited, Schaeffler India limited, Page Industries, Tube Investment of India, Thermax limited जैसी कुछ दिग्गज कंपनियों में आपका पैसा पड़ा रहता है। चलिए नेक्स्ट Mutual Fund पर चलते हैं। अब जो मैंने नेक्स्ट रखा हुआ है इन्वेस्टर इन्वेस्टर्स को कमाल धमाल और माला माल करने वाला mutual Fund आपके सामने लेकर के आया हूं मैं। अगर मैं इसकी एनएवी की बात करूंगा तो केवल एक सौ तेरह रुपए का इसका एनएवी चल रहा है और रिटर्न की बात करूंगा पच्चीस पॉइंट जीरो वन परसेंट के सीएजीआर के हिसाब से मैक्सिमम रिटर्न इस mutual Fund ने पिछले दस सालों में दिया है। वैल्यू रिसर्च ने इसको फोर आउट ऑफ फाइव रेट किया। समीर राज साहब आपके फंड मैनेजर रहेंगे, यानी कि ये फंड मैनेजर आपके पैसे को मैनेज करेंगे। रिटर्न भी बढ़िया दिया है इस mutual Fund ने। और जिस mutual Fund की मैं बात कर रहा था उसका नाम है Nippon India small cap fund direct plan growth. क्या बोला मैंने? Nippon India small cap fund direct plan growth. इसका असेट साइज देखते ही बनता है छब्बीस हजार दो सौ तिरानवे करोड़ का असेट साइज। और क्यों भी ना हो, क्यों ना भी हो इन्वेस्टर्स का भरोसा, क्योंकि इसमें इन्वेस्टर्स को बिल्कुल उम्मीदों पर खरा उतरा है, क्योंकि पच्चीस परसेंट के ऊपर का रिटर्न गुरु मजाक नहीं होता है। पॉइंट एट टू परसेंट का आपसे एक्सपेंस रेशियो चार्ज करके चल रहे हैं, थ्री पॉइंट टू वन परसेंट का कैश होल्ड करके चल रहे हैं। निफ्टी स्मॉल कैप दो सौ पचास टोटल रिटर्न इंडेक्स को इन्होंने सेलेक्ट करके रखा हुआ है। एक साल के एक महीने के अंदर निकलने की चेष्टा करोगे तो एक परसेंट का एग्जिट लोड ले लेंगे। Capital goods, financial, chemical, consumer staples, technology जैसी कुछ दिग्गज सेक्टर्स इन्होंने सेलेक्ट किए हैं। Tube Investment of India, HDFC bank, KPIT engineering, bank of Baroda जैसी कुछ दिग्गज कंपनियों इन्होंने टारगेट करी है इन्वेस्टमेंट के लिए। ये शेयर्स हैं कुछ जहां पर आपका पैसा रहेगा। इसके साथ साथ निप्पॉन इंडिया अगर मैं एसेट मैनेजमेंट कंपनी के बारे में बात करूं, तीन लाख दो हजार दो सौ चौवन करोड़ का एसेट अंडर मैनेजमेंट है। दो, दो सौ इकतालीस स्कीम को टोटल ये मैनेज करके चल रहे हैं। मेरे मित्रों चैनल आप सब्सक्राइब कर देना, वीडियो शेयर कर देना। कल फिर आपके साथ मिलेंगे कुछ नए म्यूचुअल फंड्स के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।